Hello दोस्तों, तो आज हम करने वाले हैं टाइप्स ऑफ फ्लेम्स के बारे में। देखिए, फ्लेम हमारे पास गैस वेल्डिंग में जब होती है तो उसकी अलग-अलग क्वांटिटी, जैसे ऑक्सीजन और एसिटिलीन की क्वांटिटी को चेंज करने से, उसकी परसेंटेज चेंज करने से अलग-अलग फ्लेम्स हमारे पास आती हैं। तो उसको आज हम समझेंगे। हमारे पास तीन फ्लेम्स होती हैं, neutral flame, oxidising flame, reducing या कार्बोराइजिंग, दोनों में से एक। तो इन दोनों में से सेम नाम कभी और यूज कर लेते हैं हर जगह पे। तो देखिए, neutral flame क्या है। जब भी हमें ऑक्सीजन और एसिटिलीन की मात्रा बराबर मिल जाए, ये बराबर मिल जाए हमें, तो वो जो हमारा फ्लेम बनेगा वो neutral flame बनेगा। न्यूट्रल, देखिए आप सिंपल सी बात बताऊं कि जब भी क्वांटिटी चेंज करते हैं तो जब भी अलग-अलग होगी तो अलग नाम आएगा, बराबर होगी ये क्वांटिटी तो न्यूट्रल, कि ये न्यूट्रल है भाई, ये किसी की तरफ नहीं है, ना इस साइड ज्यादा है ना इस साइड, ये तो न्यूट्रल है। तो इस तरफ देखते हैं ऑक्सीडाइजिंग। ऑक्सीडाइजिंग में क्या होगा कि जैसे नाम से पता लग रहा है कि ऑक्सीजन, ऑक्सीडाइजिंग होना है तो ऑक्सीजन के कारण, तो ऑक्सीजन ज्यादा होगा हमारा एसिटिलीन से, तो ये ज्यादा होगा। और यहाँ पे रिड्यूसिंग तीसरा रह गया, तीसरा क्या ऑप्शन होना चाहिए कि ऑक्सीजन कम है और एसिटिलीन ज्यादा है, इस तरह से। तो ये हमारे पास तीनों फ्लेम्स बनते हैं। अब तीनों को एक एक बार देख लेते हैं अलग अलग सबको। तो हमारे पास neutral flame, अब देखिए neutral flame जो होती है ना, इसके अंदर दो तरह की फ्लेम्स बनती है। अंदर कोन बनते हैं, एक कोन ये बनता है, एक ये आउटर फ्लेम बनता है। तो इनर कोन जो होता है थोड़ा सा ज्यादा चमक वाला होता है, ल्यूमिनस होता है, और बाहर वाला होता है जो उसका कलर ब्लूइश होता है। तो ये आप लिख लें यहाँ पे कि ब्लू कलर में होगा, ब्लूइश होगा, तो ब्लूइश होगा। और ये अंदर जो है ना इनर कॉन, इसका टेम्परेचर ज्यादा होता है, तो यहाँ पे टेम्परेचर जो होगा वो thirty two hundred degree centigrade तक जाता है, और बाहर का जो टेम्परेचर है वो कम, मतलब बारह सौ पचहत्तर डिग्री के आसपास रहता है टेम्परेचर। तो इतना ज्यादा डिफरेंस देखिए, इनर में ज्यादा। तो हमारे पास इस तरह से ये neutral flame होती है। और इसमें देखिए ना तो ऑक्सीजन की मात्रा ज्यादा है ना सी टू एच टू मतलब एसिटिलीन की, तो इसके कारण कोई भी मेटल पे नो केमिकल चेंज, कोई केमिकल चेंज नहीं आएगा। ना तो उसमें ऑक्सीजन का कोई इफेक्ट पड़ने वाला है और ना ही हमारे पास एसिटिलीन का केमिकल चेंज कोई भी नहीं होगा। ठीक है, समझ रहे हैं इस चीज को। तो ये केमिकल चेंज कोई भी नहीं, नहीं होगा। और इसको यूज कब करते हैं? यूज करते हैं इसको स्टील, कास्ट आयरन और कॉपर, इनको जब भी हमने वेल्ड करना है तो हम इन neutral flame का यूज करते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास oxidising flame. तो जैसे मैंने बताया कि ऑक्सीजन की जो क्वांटिटी है वो ज्यादा होगी और इसमें जो हमारे पास फ्लेम होगा वो लेस ल्यूमिनस होगा एज कंपेयर टू हमारा न्यूट्रल। ल्यूमिनस मतलब चमक, उसमें जो चमक होगी वो थोड़ी कम होगी न्यूट्रल के मुकाबले, और इसकी जो लेंथ होगी वो छोटी होगी। oxidising flame की लेंथ जो होगी, length is short, length is short, short होगी as compare to neutral flame. जो neutral flame के मुकाबले छोटी लेंथ होती है इसकी। और ये लाउड भी है, थोड़ी साउंड ज्यादा होगी। जब भी ऑक्सीजन की हम क्वांटिटी बढ़ाएंगे तो एक आवाज ज्यादा करेगा ये। और ये है हमारे पास। और ये हम जो इनर कॉन है इसका इनर कॉन, और ये neutral flame से भी ज्यादा गर्म होता है, तो हॉटर है, ज्यादा गर्म है, हॉट then neutral flame. तो ये भी हमारे पास कंडीशन आ जाती है कि neutral flame से भी ज्यादा, मतलब थर्टी टू हंड्रेड डिग्री है तो thirty three hundred degree, thirty four hundred degree centigrade तक टेम्परेचर हो सकता है इनर कॉन का। तो ये भी इसका आउटर जो एनवेल्प है वो भी ब्लू कलर का होता है और ये ब्लू कलर का होता है। लेकिन देखिए ऑक्सीजन की जो क्वांटिटी है जो ज़्यादा है, हम इस मेटल के ऊपर जब आप स्ट्राइक करोगे इसको, ऑक्सीजन ज़्यादा होने के कारण क्या होगा कि ऑक्सीडाइजेशन हो जाएगी। तो oxidising flame है ये, ऑक्सीडाइजेशन होगी, उसके कारण जो मेटल के ऊपर की अपीयरेंस है वो खराब हो जाएगी। तो मेटल आपको थोड़ा सा जो अपीयरेंस वो गड़बड़ लगेगी, आपको अच्छा नहीं लगेगा, डर्टी अपीयरेंस आएगी। और इसको किस में यूज करते हैं, तो इसका यूज देख लें, और इसका सिर्फ यूज करते हैं ब्रास या ब्रॉन्ज, इनको वेल्ड करने के लिए हम यूज करते हैं, या तो ब्रास या ब्रॉन्ज, मतलब मोस्टली इनको बहुत ही कम करते हैं। पहली बात बताऊं, इसको कम ही करेंगे मोस्टली। हमारा जो होगा इन चीजों का ऑक्सीडाइजिंग का फ्लेम फ्लेम का कम यूज करेंगे। और तीसरा है हमारे पास रिड्यूसिंग या कार्बोराइजिंग। अब रिड्यूसिंग या कार्बोराइजिंग में क्या होगा कि हमारे पास इसकी क्वांटिटी बढ़ जाएगी एसिटिलीन की। ये क्वांटिटी बढ़ने का मतलब है कि कार्बन की परसेंटेज बढ़ जाएगी। जब हम फ्लेम को स्ट्राइक करेंगे तो हमारे पास जो मेटल है उसका अंदर जो कार्बन की कंटेंट है वो बढ़ जाएगा। कार्बन कंटेंट बढ़ने से वो हार्ड हो जाएगा, हार्ड हो जाएगा।
तो वो हार्डनेस बढ़ाने के लिए भी हम इस फ्लेम का यूज करते हैं। और इसके तीन बनते हैं, देखिए कौन, एक इनर ये वाला है, एक इंटरमीडिएट और ये आउटर। तो जो इनर है उसका उन्नीस सौ डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर होता है, उन्नीस सौ डिग्री सेंटीग्रेड तक का टेम्परेचर हो सकता है इसका। और इसकी जो लेंथ है वो लेंथ जो है वो लॉन्गर होती है then neutral flame. तो ये थोड़ा लंबा हो गया, लॉन्गर फ्लेम होगी इसकी, फ्लेम अलग होगी इसकी। और देखिए इसमें हमारे पास क्या है कि इसको वेल्ड किसके लिए करते हैं मोस्टली, जो लेड के लिए। लेड को जब हमने वेल्ड करना है तो हम क्या करेंगे कि रिड्यूसिंग या carburising flame का यूज करेंगे, या high carbon steel, high carbon steel इसके लिए हम इसको यूज कर सकते हैं। और इसमें देखिए हमारे पास क्या है कि तीनों को कंपेयर आप जब करें तो इसके तीनों की हम जो एडवांटेजेस हैं वो याद रखें। और मोस्टली इनके ना टेम्परेचर बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं कि इनका टेम्परेचर कितना है, इनर कॉन का टेम्परेचर कितना होगा, आउटर कॉन का कितना होगा। तो आप इन चीज़ों को अगर याद रखेंगे तो ये एस एस सी जे ई में मोस्टली आता ही आता है। तो इन तीनों में आपने एक डिफरेंस याद करना है और इसकी आपने देख कोशिश करना है कि यूज़ कि कौन सा मटेरियल के लिए कौन सी फ्लेम यूज़ होगी। ये अगर याद है तो मोस्टली ये आपको ऑब्जेक्टिव टाइप में पूछा जा सकता है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये टॉपिक समझ आ गया होगा। अगर आपको समझ आया तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और मुझे ये बताएं कि आपको और कौन-कौन से टॉपिक समझने हैं। आपको जो भी टॉपिक समझना है आप कमेंट बॉक्स में बता दें, मैं उसकी वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। अगर मेरी बनाई और ज़्यादा वीडियोस देखना चाहते हैं तो यूट्यूब के सर्च बॉक्स में लिख दीजिए इस टॉपिक का नाम और साथ में लिख दीजिए gear institute. अगर मैंने टॉपिक पे वीडियो बनाई है तो आपके सामने आ जाएगी। Thank you, thank you so much.